आज हम कक्षा 10 गणित में अध्याय 8 के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न हल करेंगे। जिन विद्यार्थियों ने इसकी पहली वाली वीडियो नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके देख सकते हैं। इस प्रश्न में दिया गया है, यदि sine theta plus cos theta बराबर अंडर रूट तीन हो तो tan theta plus cot theta का मान ज्ञात करना है, हमें दिखाना है कि वो एक के बराबर है। देखो टेन थीटा और कॉट थीटा अगर इसको सरल करते हैं हम तो टेन थीटा को लिख सकते हैं साइन थीटा बटे कॉस थीटा और कॉट थीटा को लिख सकते हैं कॉस थीटा बटे साइन थीटा। और अगर इनका लघुत्तम लेंगे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो साइन थीटा कॉस थीटा आएगा और ऊपर साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर आएगा। Sine square cos square theta क्या होता है, एक, तो इसका मतलब सिर्फ साइन थीटा कॉस थीटा, इसका मान निकालना है। अगर ये निकल जाता है तो हम ये सिद्ध कर सकते हैं। तो इस इसकी मदद के लिए कि साइन थीटा कॉस थीटा का मान क्या हुआ, उसके लिए हम इसकी मदद लेंगे दी गई समीकरण का। इस समीकरण से sine theta plus cos theta बराबर अंडर रूट तीन दिया हुआ है। हम दोनों तरफ वर्क करते हैं। देखो वर्क करेंगे इसका दोनों का, तो यहाँ पे आएगा sine square theta plus cos square theta plus देखो a square plus b square plus two a b, two sine theta cos theta, जबकि दाहिनी तरफ आएगा सिर्फ अंडर रूट तीन का वर्ग तीन हो जाएगा। ये तो होता है एक सर्वसमिका है कि sine square theta cos square theta एक होता है, यहाँ एक रख दो plus two sine theta cos theta बराबर तीन। इसका मतलब two sine theta cos theta कितना आएगा, two sine theta cos theta बराबर तीन में से एक घटा दिया ये वाला तो आ गया दो, और इस दो से ये कट जाएगा तो साइन थीटा कॉस थीटा बराबर एक आ गया। अब यहाँ से हमने साइन थीटा कॉस थीटा निकाल लिया। ये क्यों निकाला, क्योंकि हम इसे अगर हल करेंगे इसको तो आगे हमें ज़रूरत पड़ने वाली है इसकी। अब हम इसको हल करते हैं जो हमें जिसको सिद्ध करना है, उसका बायां पक्ष लेते हैं हम। बायां पक्ष है लेफ्ट हैंड साइड बराबर tan theta plus cot theta. Tan theta का मान होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा, और कॉट थीटा को लिख सकते हैं हम कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अब दोनों का लघुत्तम लेते हैं हम। दोनों का लघुत्तम देखो कॉस थीटा साइन थीटा गुणा करके ले लेंगे हम, साइन थीटा गुणा में कॉस थीटा। इस साइन से यहाँ गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा साइन का वर्ग, और इस कॉस से यहाँ करेंगे कॉस का वर्ग हो जाएगा। Sine square theta plus cos square theta होता है एक बटे में साइन थीटा कॉस थीटा। अब देखो इस साइन थीटा कॉस थीटा का मान तो हम पहले ही निकाल चुके हैं, देखो यहाँ पे निकाला था एक है, तो इसका मान हम रख देते हैं, तो ये आ गया एक बटे में एक बराबर एक, और यही हमारा दाहिना पक्ष है। देखो दाहिने पक्ष में एक था, यही सिद्ध करना था हमें, तो यहाँ सिद्ध हो गया।
तो हम थोड़ा सा इसका आइडिया ले लेते हैं, इस प्रश्न को थोड़ा सा सरल करके कि हमें करना क्या है। जैसे हमने इसको अगर सिर्फ सरल किया, टेन को साइन कॉस में लिखा, यहाँ पे कॉट को साइन कॉस साइन कॉस में लिखा और लघुत्तम लेके देखा कि इसमें साइन कॉस आ रहा था, बाकी सब तो हल हो जाएगा। तो इसमें से हमें सिर्फ साइन कॉस ही निकालना था, इसी का मान निकलते ही पूरा उत्तर आ गया।